हाय फ्रेंड्स, मैं आरती CAREER GUIDANCE में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो VIDEO है ये आपका है ASSIGNMENT का है और जो आप CAREER GUIDANCE है वो आपके लिए ASSIGNMENT भी ASSIGNMENT का भी VIDEO अवेलेबल करवाएगा। तो आज हम देख लेते हैं इसमें जो आपका सत्रीय कार्य ASSIGNMENT है जुलाई 2018 और जनवरी 2019 के सत्रों के लिए है। BHDF 101 यानी हिंदी में आधार पाठ्यक्रम का है। तो ये ASSIGNMENT तो हम आपको दे ही दे रहे हैं। इसमें एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं स्टार्टिंग में ही, ठीक है ना, आप जिससे कंफ्यूज ना हो यहाँ पे कि देखिए ये जो आपका जुलाई 2018 और जनवरी 2019 है, मतलब कि जिन लोगों ने जुलाई 2018 में एडमिशन लिया है और अभी तक उन्होंने ASSIGNMENT जमा नहीं किया, क्योंकि रूल्स है IGNOU का कि जब तक आप ASSIGNMENT जमा नहीं करेंगे तो आपको EXAM में बैठने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो मतलब अभी तक आपने ASSIGNMENT नहीं बनाया, EXAM नहीं दिया है, तो अब आपको ASSIGNMENT बनाना होगा। इस साल यदि आप, आप EXAM देंगे 2018 में अगर आपने एडमिशन लिया तो उन लोग के लिए भी है, और जिन्होंने जनवरी 2019 में भी एडमिशन लिया है अब उनकी जुलाई या दिसंबर में, जून में जो EXAM थे वो तो हो गए, लेकिन जिन्होंने नहीं दिया जून में, अब उनको दिसंबर में EXAM देना है तो उनको ASSIGNMENT बनाने पड़ेंगे, तो उन लोगों के लिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे इसमें इंस्ट्रक्शन बहुत दिया हुआ है तो इसे आप डीपली थोड़ा सा पढ़िएगा, ठीक है ना। इसमें देखिए मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि इसमें जो खंड है वो 1 से 4 पर आधारित है और मतलब सेक्शन जो है 1 से 4 दिए हुए हैं। जनरली ASSIGNMENT अपने वर्ड में लिखे जाते हैं, बनाए जाते हैं और लिखना भी चाहिए। एक बेस तैयार होता है, एक नॉलेज मिलता है जो ASSIGNMENT चेक करते हैं उनको कि आपको कितना आता है, आपने कितना अभी तक BOOK को पढ़ा है, क्योंकि ASSIGNMENT के आंसर आपके BOOK में ही होते हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा, आप देख लेते हैं इसमें क्या है, आप इसे पढ़ लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे ये भी दे दूंगी और साथ साथ में जो पीडीएफ मैंने इसके आंसर कुछ बनाए हैं वो दूंगी। कुछ आंसर मैं आपको यहीं पे बताऊंगी, तो आप VIDEO को लास्ट तक देखिएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे अब देखते हैं। और एक चीज़ और कहना चाहूँगी, जैसे यहाँ पे एक याद रखें कि परीक्षा में बैठने से पूर्व सत्रीय कार्य जमा करना, ASSIGNMENT जमा करना अनिवार्य है, वरना आपको EXAM में बैठने नहीं दिया जाएगा। एक चीज़ और कहना चाहूँगी यहाँ पे कि अगर आप लोग यही ASSIGNMENT लिख रहे हैं तो एक जैसा ना लिखे, अपने अपनी लैंग्वेज में लिखे। ये नहीं कि मैंने जो पीडीएफ बना के दिया सेम आप उसी तरह से उसको उतार लें, उसको आपको अपने शब्दों में थोड़ा सा चेंज करना होगा। हिंदी में आधार पाठ्यक्रम सत्रीय कार्य है, पाठ्यक्रम के सभी खंडों पर आधारित है। ओके, सभी प्रश्नों के उत्तर देना है, सभी प्रश्न यहाँ पे अनिवार्य कर दिए गए हैं। पहला जो आपका क्वेश्चन है वो है कि मुहावरों का आपको अर्थ बताना है, यानी कि अर्थ बताते हुए वाक्य में प्रयोग करना है। तो जैसे पहला आपका मुहावरा है कि लोहे के चने चबाना, ठीक है। तो अब इसका आपको अर्थ बताना है, अर्थ बताने के साथ ही साथ में आपको इसको वाक्य में भी प्रयोग करना है, ठीक है। तो लोहे के चने चबाना का मतलब होता है बहुत अधिक कठिन या कठोर परिश्रम करना, बहुत अधिक मेहनत करना, ठीक है ना, या कराना।
जैसे यहाँ पे महाराणा प्रताप को हराने के लिए अकबर को लोहे के चने चबाने पड़े थे, या फिर रानी लक्ष्मीबाई ने अंग्रेजों को लोहे के चने चबा दिए थे। तो यहाँ पे मतलब होता है बहुत अधिक कठिन परिश्रम करना, ठीक है। तो यहाँ पे दो एग्जाम्पल हमने आपको दे दिए हैं, आप दो में से कोई भी लिख लीजिए, दो में से एक आपको लिखना है। दूसरा देख लेते हैं कान खड़े होना। कान खड़े होने का क्या मतलब होगा? तो देखिए कान खड़े होने का जो मतलब होता है वो यहाँ पे अगर अर्थ की बात करते हैं तो आशंका होना, ठीक है ना। जैसे जनरली नहीं कहते कि किसकी बात सुनकर मेरे कान खड़े हो गए, मतलब चौकन्ना हो जाना, ठीक है ना। तो यहाँ पे इसको कह सकते हैं कि मैंने जब इनके यहाँ आने जाने की खबर पाई तो उसी वक्त मेरे कान जो है वो खड़े हो गए थे। तो इस तरह से आप इस वाक्य को बना के लिख सकते हैं। यहाँ पे आपको अर्थ भी लिखना है और फिर वहाँ पे वाक्य में प्रयोग करना है। नमक मिर्च लगाना, नमक मिर्च लगाने का क्या मतलब होगा? तो देखिए यहाँ पे नमक मिर्च जो लगाना होता है उसका मतलब होता है जले या कटे पर, ठीक है ना, जले या कटे पर नमक मिर्च लगाना। इसको आप यहाँ पे प्रयोग भी कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से, यानी कि नमक मिर्च लगाना यानी बढ़ा चढ़ा कर कहना, ठीक है, नहीं बोलते कि बहुत बढ़ा चढ़ा कर कहना। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि आजकल के समाचार पत्र में किसी भी बात को नमक मिर्च लगा के कही जाती है, या फिर आ, जो मेरी फ्रेंड्स है हमेशा वो हर एक बात को नमक मिर्च लगा के बोलती है। कुछ भी आप यहाँ पे एग्जाम्पल दे सकते हैं, लेकिन होना सही चाहिए। जैसे अर्थ जो है तो अर्थ क्या आपका निकल के आएगा, अर्थ निकल के आएगा नमक मिर्च लगाने का बढ़ा चढ़ा के कहना, ठीक है ना। मुंह तोड़ जवाब देना, अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं मुंह तोड़ जवाब देने का क्या होगा। तो देखिए मुंह तोड़ जवाब देने का होगा बदला लेना, ठीक है ना। यानी कि आप यहाँ पे एग्जांपल क्या दे सकते हैं कि मैंने उससे उसको तो भारतीयों ने अंग्रेजों को मुंह तोड़ जवाब दिया, यानी अपना बदला ले लिया। या फिर आप यहाँ पे लेटेस्ट दे सकते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक कर भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब दिया। तो अर्थ और जो वाक्य प्रयोग है वो बिल्कुल सही होने चाहिए। हवाई किले बनाना, अब यहाँ पे देख लेते हैं। तो हवाई किले बनाने का मतलब होता है हवा में उड़ना, बड़ी बड़ी कल्पनाएं करना, बड़ी बड़ी बातें आ, सोचना, है ना। तो बड़ी बड़ी कल्पनाएं करना है ना कि केवल सिर्फ हवाई किले ही बस नहीं बनाना है, आ, अगर उसको पाना है तो उसके लिए कड़ी मेहनत भी करनी पड़ेगी हमें, है ना। तो हवाई किले बनाने का मतलब होता है बड़ी बड़ी कल्पनाएं करना। अब चलिए यहाँ पे जो मेल से शब्द बन रहे हैं इनको देख लेते हैं। तो महा प्लस ऋषि यानी महर्षि हो गया, महर्षि हो गया, महर्षि। सुधन आगत सुआगत यानी स्वागत। सत धन भावना सतभावना। मन है प्लस अनुकूल धन अनुकूल यानी मनोकूल हो जाएगा, मन अनुकूल, मन है तो मनोकूल हो जाएगा। उपधन आयुक्त उपायुक्त हो जाएगा, ठीक है ना। इसी तरह से निम्नलिखित शब्दों के दो दो समानार्थी यहाँ पे शब्द बताने हैं, तो बहुत इजी है ये, तो आप खुद भी कर लेंगे। समानार्थी यानी सेम वही शब्द आपको यहाँ पे बताने हैं, जैसे आकाश का तो चलिए इसके देख लेते हैं। जैसे आकाश का है तो आकाश का जो समानार्थी शब्द सेम अर्थ वाला, ठीक है ना, तो यानी पर्यायवाची आप कह सकते हैं, तो नभ और गगन, ठीक है। इसी तरह से माँ का देख लेते हैं, माँ का जो पर्यायवाची शब्द है वो क्या होगा, तो माँ का हो जाएगा आपका जननी, ठीक है। इसी तरह से अगर हम देख लेते हैं आपका गंगा का, गंगा का पर्यायवाची शब्द या समानार्थी शब्द जो होगा वो होगा देव, नदी, मंदाकिनी, ठीक है। और इसी तरह से हम यहाँ पे देख लेते हैं थोड़ा सा चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द क्या होगा, तो चंद्रमा का जो पर्यायवाची शब्द होगा वो होगा
सी, हिमकर, राकेश, मयंक, सुधाकर बहुत सारे हैं।
माँ में जो है वो जननी तो है ही है, साथ में आप मातृ भी लिख सकते हैं, धात्रा भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे आप लिख सकते हैं माँ का। तो I think जो है पूरे हो गए हमारे ये पर्यायवाच पर्यायवाची शब्द, दो दो ही लिखने थे। चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं, या आप नेट से भी सर्च कर सकते हैं, देख सकते हैं। विलोम शब्द लिखना है, अब इनके विलोम शब्द क्या होंगे ये देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए तेज का क्या होगा विलोम शब्द, धीरे हो जाएगा, ठीक है ना। जनरली हम कहते हैं ना तेज तेज चलो या फिर धीरे चलो, तेज का धीमा हो जाएगा, अहिंसा का हिंसा हो जाएगा, ज्ञानी का अज्ञानी, विजय का हार हो जाएगा। विजय यानी कि जीत और जीत और हार है ना, पराजय, और अनुकूल का तो इसका प्रतिकूल हो जाएगा, ठीक है, अनुकूल का। अब निम्नलिखित शब्दों को संधि विच्छेद करना है, विद्यालय, महेश, पावक, निर्धन, परमात्मा, तो ये भी देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं विद्यालय। विद्यालय का जो आपका संधि विच्छेद होगा वो मैं बता देती हूँ। विद्या प्लस आलय हो जाएगा, ठीक है, यानी विद्यालय ये दीर्घ संधि होती है। और पावक महेश का, महेश का जो है वो हो जाएगा मही प्लस ईस, ये महेश में जो है ये क्या हो जाएगा, मही हो जाएगा, मही और प्लस ईस इक्वल टू महेश हो जाएगा, ठीक है। पावक का पो प्लस पौ प्लस अक, ठीक है, पौ धन अक यानी पावक हो जाएगा। और यहीं पे निर्धन का देख लेते हैं तो निह धन यानी निह प्लस धन, ठीक है, तो निर्धन हो जाएगा, निह प्लस धन निर्धन। और परमात्मा का है तो परमात्मा का आपका हो जाएगा परम धन आत्मा परमात्मा, ठीक है ना, हो गए ना। इन उपसर्ग यहाँ पे अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, उपसर्ग इसमें बताना है। विज्ञान में तो वी लगा हुआ है, उपसर्ग ऑलवेज आगे लगता है। सुशिक्षित में सु उपसर्ग हो जाएगा, निडर में नी हो जाएगा, अवशेष में अब हो जाएगा, ठीक है, और प्रतिबिंब में प्रति हो जाएगा। उपसर्ग का मतलब होता है कि ऑलवेज ये जो वर्ड के सबसे आगे वाले शब्दों में सिर्फ लगते हैं, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ आगे वाले शब्दों में लगते हैं, और जो आगे शब्द में उपसर्ग लगते हैं तो पीछे का अर्थ निकलता हो, ये मेन उपसर्ग की निशानी होती है। यानी विज्ञान में वी उपसर्ग हो जाएगा तो आगे जो पीछे बचेगा ज्ञान तो उसका मतलब निकल रहा है। सुशिक्षित में सु उपसर्ग हो जाएगा तो शिक्षित का मतलब निकल रहा है यहाँ पे। निडर में नी उपसर्ग हो गया तो डर का मतलब निकल रहा है। अवशेष में अव उपसर्ग हो जाएगा तो शेष का मतलब निकल रहा है, अर्थ हो रहा है। प्रतिबिंब में प्रति उपसर्ग हो जाएगा तो बिंब का मतलब निकल रहा है, छाया प्रतिबिंब। तो इस तरह से उपसर्ग पहचाने और बनाए जाते हैं। चलिए प्रत्यय यहाँ पे देख लेते हैं। लेते हैं आपका जो प्रत्यय है पहाड़ का। तो देखिए प्रत्यय का मतलब होता है कि वो शब्द जो लास्ट में लगकर उसके अर्थ को बदल दें। तो यदि हम पहाड़ का देखते हैं प्रत्यय तो पहाड़ में ई लग जाए यदि, ठीक है ना, तो क्या हो जाएगा पहाड़ी, ठीक है ना। इसी तरह से सुख, सुख में प्रत्यय हमें लगाना है, ठीक है ना, लगाइए तो यहाँ पे पहाड़ में यानी ई की मात्रा बड़ी ई लगा देंगे तो वो पहाड़ी हो जाएगा। इसी तरह सुख में बड़ी ई की मात्रा लगा देंगे तो सुखी हो जाएगा। शहर में भी बड़ी ई की मात्रा लगेगी तो वो क्या हो जाएगा, शहरी हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह से आदर जो है आवश्यक, आवश्यक में ता प्रत्यय लगा देंगे, यहाँ पे आवश्यक प्लस ता कर देंगे तो आवश्यकता हो जाएगा। और आदर में आदर प्लस ता हो जाएगा तो आदरता हो जाएगा, ठीक है ना। तो इनमें इस तरह से प्रत्यय लगा के बदले जाते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे जो क्वेश्चन दिए हुए हैं कि 250 से, से 300 शब्दों में आपको लिखने हैं, प्रश्न दिए हुए हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। वैष्णव की फिसलन निबंध की अंतर्वस्तु का विश्लेषण अपने शब्दों में करना है। तो यहाँ पे ये पीडीएफ है, चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। ये यहाँ पे मैंने इसके आंसर दिए हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी। निबंध का कथ्य उसके अंतर्वस्तु एक होता है, तो आपको इसकी स्टार्टिंग यहाँ से नहीं करनी है, ये मैं आपको क्लियर कर दूँ, ये चीज़ें आपको इसमें नहीं लिखनी है। आपको स्टार्टिंग करनी है कि जो वैष्णव की फिसलन है, एक जो रचना है वो किसकी है, हरशं-, हरिशंकर परसाई जी की है, और इस रचना का मुख्य उद्देश्य है, तो यहाँ पे व्यवसायियों द्वारा धर्म को अपने धंधे से जोड़ने की प्रवृत्ति का पर्दाफाश करना इस निबंध का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। फिर इसके बाद आपको अपने वर्डों में, मतलब सेम टू सेम यही मत करिएगा, क्योंकि सब लोग आप लोग ASSIGNMENT लिखेंगे और सब लोग एक ही ASSIGNMENT एक जैसा लिखेंगे तो फिर भी प्रॉब्लम होगी, यानी ये कॉपी कहला जाएगी। तो आपको अपने वर्डों में लेके थोड़ा सा इसको लिख देना है, ठीक है। फिर हमारा जो दूसरा क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि सूरदास के भाव पक्ष की विशेषताओं का उल्लेख करना है। तो देखिए सूरदास के भाव पक्ष की जो विशेषताएं हैं यहाँ पे दिया हुआ है तीन, इसमें भाव पक्ष की दृष्टि तीन की विशेषताएं हैं, यानी तीन भागों में विभक्त किया गया तो तीन विशेषताएं हैं, दैन्य भाव, लीला गायन और श्रृंगार चित्रण। और इसके बाद आपको यानी कि सूरदास के भाव पक्ष की विशेषताओं को अच्छी तरह समझ सकते हैं अलग अलग करके, तो ये भाव पक्ष की विशेषताएं हैं तीनों, इन तीनों को आपको लिख देना है, ठीक है ना। ये पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दूंगी, वहां से आप दे दूंगी, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ये वही है, सूरदास का ही चल रहा है भाव पक्ष।
अब हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। इसको भी इसी तरह नहीं लिखना है, पूरे ASSIGNMENT आपको एक जैसे नहीं लिखना है, थोड़े से आपको चेंजेस करने हैं। एक इसमें ये दिया हुआ है, आ, आ, काव्य दिया हुआ है यहाँ पे, कविता पद्यांश, उसको अपने शब्दों में लिखना है। तो इसका देखिए जो अर्थ है मैं यहाँ पे ला दी हूँ, ये देखिए कबहू हो यही रही गया हो, सूरदास जी की। यहाँ पे आपको अपने अर्थ में लिखना, तो व्याख्या यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे आपको इसको लिख देना है, ठीक है ना। लेकिन हाँ, एक जो है रह गई है, उसका आंसर मुझे नहीं मिल पाया, ये भी उसी का आंसर चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। यानी एक जो पद्य है आपका, गद पद्य है, वो है ये कि मैं क्षितिज भ्रुकुट पर धीरे धूमिल घिर धूमिल चिंता का भार बनी अविरल, इसका मुझे नहीं मिल पाया है, तो इसे आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, नेट वगैरह में सर्च कर लीजिएगा, मिल जाता है तो। फिर 300 शब्दों में निबंध लिखना, निबंध तो आप लिख लेंगे, बहुत इजी होता है। 218 में जो आयोजित राष्ट्रमंडल खेल था उसमें भारत का क्या प्रदर्शन था ये आपको बताना है। स्वच्छता अभियान क्या होता है, संचार क्रांति किसी एक पर लिखना है, तो सबसे स्वच्छता अभियान पे आप लिख लीजिए, वो सबसे बेस्ट रहेगा। बाढ़ के कारण हुई जान मान की छत पर 300 शब्दों की संपादकी लिखना है। देखिए संपादकी का मतलब, इसका भी आंसर मैं नहीं लाई हूँ, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ। संपादकी का मतलब होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो वेरी इम्पॉर्टेंट होती हैं, जिसकी तरफ ध्यान आकृष्ट कराया जाता है। तो बाढ़ के कारण जो जान मान की क्षति हुई थी, तो देखिए कहीं भी बाढ़ आता है, आप अपने दिमाग में एक चीज़ रख लीजिए, जैसे आप इस वक्त रख लीजिए कि जब बाढ़ जहाँ पे आई हो, एक तरह से उत्तराखंड में बाढ़ तो नहीं आई, बाढ़ भी आई थी, साथ में लैंडस्लाइड भी बहुत कुछ हुआ था, तो वो आप अपने माइंड में रख लीजिए और उसके बाद आप उसको एक्सप्लेन करके लिख दीजिए कितना बड़ा नुकसान होता है, लाखों आ, करोड़ों की क्षति होती है, मकान की होती है, जानवरों की होती है और आदमियों की होती है, जान वो अपनी गंवानी पड़ती है उनको। फिर उसके बाद कितना नुकसान होता है कि एक तरह से कहा जाए कि हैज़ा वगैरह का ये डर हो जाता है। इस तरह से आप इसको लिखना है कि जान मान की क्षति का नुकसान किस तरह से होता है बाढ़ में। फिर अपने बड़े भाई को पत्र लिखिए जिसमें उनका ध्यान इस ओर आकृष्ट किया गया हो कि आप उच्च शिक्षा के लिए किसी बड़े संस्थान में जाना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे समझिएगा, ये अपन, अपने बड़े भाई की बात कर रहे हैं, तो बड़े भाई का मतलब ये होता है कि अनौपचारिक लेटर में आ जाएगा, तो इसको आप सेम उसी तरह से लिखेंगे। इसका भी ऑलरेडी वीडियो डला हुआ है किस तरह से अनौपचारिक और औपचारिक लेटर लिखे जाते हैं। आदरणीय भाई साहब, इसके बाद प्रणाम, है ना। फिर इसके बाद आप बताएंगे कि मैं जो अभी जो भी आप उस शिक्षा में जाना चाहते हैं, जो भी आप करना चाहते हैं, एक टॉपिक ले लीजिए, आप इंजीनियरिंग करना चाह रहे हैं, बीटेक करना चाह रहे हैं, जो भी करना चाह रहे हैं, मैं वो करना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे या फिर इस इंस्टीट्यूट में जाना चाहता हूँ, मतलब आप अवगत करा रहे हैं, उन्हें बता रहे हैं, इस तरह से आप लिख दीजिए, ठीक है। फिर यहाँ पे पद्यांश गद्यांश को पढ़ना, उनका उत्तर देना है, तो ये तो आप कर लेंगे, ठीक है ना, क्या बहुत इजी है, इसमें ही इसके आंसर दिए हुए हैं। लोकतंत्र का अर्थ क्या है, तो देखिए लोकतंत्र का जो अर्थ होता है वो होता है आपका नागरिकों की समानता या दूसरे शब्दों में असमानता का अंत लोकतंत्र का अर्थ होता है, ठीक है ना।
अब दूसरा क्वेश्चन है, यूरोप में लोकतंत्र की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए यूरोप में लोकतंत्र की स्थापना अठारहवीं से बीसवीं शताब्दी तक में हो गई थी, ठीक है ना। तीसरा हम क्वेश्चन ले लेते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र के आदर्श की प्राप्ति किस कारण बाधित होती है? आदर्श की प्राप्ति, तो देखिए लोकतंत्र में आदर्श की जो प्राप्ति होती है उसके बाधित होने के क्या कारण होते हैं, तो उसका आंसर भी आपको यहीं पे मिलेगा। थोड़ा सा हमें यहाँ पे जो है निगाह दौड़ानी पड़ेगी। ये लोकतंत्र एक उत्तम आदर्श है, बाधा की प्राप्ति, विषमताएं, हाँ मतलब विषमताएं जो होती है वो बाधा की प्राप्ति होती है, बाधा बनती हैं और लोकतंत्र के आदर्श में। अब वो विषमताएं कौन-कौन सी होती हैं, तो यहाँ पे देख लीजिए, विषमताओं से समाज में अनेक समस्याएं उत्पन्न होती हैं, है ना। जैसे कि जाति है, वर्ग है, यानी कि जात तथा वर्गों की असमानता, धार्मिक और भाषाई समुदायों में संघर्ष, ये सभी क्या होती हैं, ये विषमताएं होती हैं जो आदर्श में बाधक बनती हैं। लोकतंत्र के महत्वपूर्ण विचार क्या क्या हैं, तो देखिए यहाँ पे है दो महत्वपूर्ण विचार सामने आते हैं लोकतंत्र के, पहला है स्वतंत्रता और दूसरा है समानता के विचार, ठीक है। फिर क्या है, भारत में लोकतंत्र के समक्ष कौन-कौन सी चुनौतियां आती हैं। अब यहाँ पे चुनौतियों के बारे में भी आपको बताना है, तो इसको थोड़ा सा देखते हैं। चुनौतियों का मतलब भी आपका यही होगा, यहाँ पे हम बड़े आराम से कह सकते हैं कि लोकतंत्र में जो चुनौतियां होती हैं वो यही होती हैं, जात तथा वर्गों की असमानता, धार्मिक और भाषाई समुदायों में संघर्ष, ठीक है ना, और इन्हें प्राय भारतीय लोकतंत्र के समक्ष चुनौतियां भी कहा जाता है। देखिए तो जो आपके आदर्श में बाधा पड़ रहे हैं वही आपके लोकतंत्र की चुनौतियों में भी लिखे जाएंगे। तो बस ये था आपका आज का VIDEO जिसमें हमने आपको BHDF का ASSIGNMENT के आंसर हमने अवेलेबल करवाए। यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप क्वेरी कर सकते हैं, आप कमेंट्स करके बता दीजिएगा, उन्हें भी हम दूर करने की कोशिश करेंगे। और पीडीएफ जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले लीजिएगा। VIDEO कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, क्वेरी करिए, कमेंट्स करिए, लाइक करिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ओके कर लीजिए यानी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी VIDEO डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। नेक्स्ट VIDEO का वेट करिएगा, उसमें मैं अगर नेक्स्ट जो ASSIGNMENT आपका होगा वो मैं लेके आऊँगी। उस VIDEO के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।